नमस्कार स्वागत आप सभी का मैं हूँ हमान शूर आप देख रहे हैं हलचल इंडिया बेबाग खबर तेज असर आज ये नदर डालते हैं आज की खबरों पर पार नहीं अपके बार बीजेपी को इस पार लोग सभा से बाहर निकाल कर रहेंगे जिससे युवाओ को रोजगार मिल सके और देश में फिर से विकास कर सके और अपने देश के सम्विधान को बचा सके अव्दार सिंग बढ़ाना ने कहा कि जब मोदी की लहर थी तो क्रिश और जिनका नाम ले रहे हो वो मेरे नाम लेने के लायक नहीं है उनको पूरी जंता जानती है कि उनकी अपनी कोई हैसियत है नहीं वो अपनी हैसियत के नाम पर खड़ा होगे पारशत का चुनाब रणके दिखा देकर मेरे सामने वहां मोदी जी की और भाजपा की और संग की एक दौर था जिस दौर में वो जीता था अब जंता समझ गई है उन सब चीज़ों को और राहूल जी के हरे से पर देश की जंता नहीं देश की जंता पूरे पूरा देश पलतेगे और एक नई कॉंग्रेस की गठबंदन की सरकार बनेगी और मुझे लगता है कि गठबंदन की सरकार में गठबंदन के सरसम्मती से प्रधान मंतिरी राहूल गानी बनेगे कि जिनपाल जी मूदी के नाम से वोट मांग रहे हैं अपने नाम से दस साल के कारकाल में वोट नहीं मांग पारे हैं उनका कुछ नाम अग्राम ही नहीं वो तो उन्हों ने जितना जुलम और लोगों को सताया और जितना लूटा है उसका तो हिसाब चुका देगी इस बार जंता आपका प्रदेश में क्या बिचार है पारड़ी किनी सीट लेड़ी आपनी मैं यह तो ज्यादा जानकाली रग निश्चित तोर पर और हरियाना किसी से पीछे नहीं रहेगा हर स्टेट से आगे रहेगा तो चला है आपसे विज़ा लेने का कल फिर होंगे हाजिर कुछ नहीं और ताजा खबरों के साथ तब तक के लिए दीजे हमें इजादत नमस्कार हमारे यूट्यूब और फेस्ब झाल